हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे gds के लिए जो आज का जो लेटेस्ट अपडेट है उसके बारे में बात करेंगे। हम बात करेंगे अभी gds के लिए जो अभी लेटेस्ट जो बॉन्ड से रिलेटेड अभी जो gds बॉन्ड यूज़ करते हैं उनके लिए क्या अभी अभी लेटेस्ट नोटिफिकेशन आया है और उसके ऊपर जो है किस तरीके से जो है काम करना है, प्लस अभी साथ ही साथ यूनियन की तरफ से भी कुछ लेटर गया है। तो दोस्तों, मैं आपको सीधे सीधे जो है लेटर की कॉपी भी दिखाऊंगा जिसमें कि बताया गया है कि अभी gds का जो बॉन्ड है उसकी आ, क्या लेवल होना चाहिए और किस तरीके से उसको यूज़ करना चाहिए और क्या-क्या इसमें और इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, वो सारा का सारा हम जो है इस आ, लेटर में देखेंगे। मैं सीधे सीधे आपको लेटर कॉपी दिखाता हूँ जिससे आपको क्लियर हो सके कि उसमें क्या-क्या पॉइंट्स मेंशन किए गए हैं। चलिए दोस्तों, बात करते हैं आज के इस इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे आने वाले हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन दबाएं। दोस्तों देख सकते हैं ये है एलिजिबिलिटी जो है पीएलआई और आरपीएलआई जो है जो यूज़ करते हैं इसमें in the form of PLI और आरपीएलआई बॉन्ड, उसमें कहा गया है कि जो एलिजिबिलिटी एज है उसको बढ़ाया जाना चाहिए। सो इसमें आप लिखा है कि at present there is no chance to take PLI और आरपीएलआई जो है वो पचपन ईयर के बाद से लेने का कोई चांस नहीं है, और जो रिटायरमेंट एज ऑफ gds वो सिक्सटी फाइव ईयर्स है। तो जो लोग जो है इस पीएलआई और आरपीएलआई बॉन्ड को लेना चाहते हैं उनको जो है सिक्सटी फाइव ईयर्स तक जो है ये अलाउ होना चाहिए, क्योंकि रिटायरमेंट की जो एज जो रखी है वो सिक्सटी फाइव ईयर्स रखी है। In the present set of rules, GDS has to furnish security in the form of fidelity guarantee bond. अभी जो है जो सिक्योरिटी है वो that is in the form of fidelity guarantee bond. और इसके अलावा जो no cooperative credit society has paid any amount to the department. तो अल्टीमेटली यूनियन का ये भी कहना है कि security will be in the form of policy bond instead जो है फिडेलिटी गारंटी बॉन्ड। तो अभी जो इसका बॉन्ड भरवाते हैं वो होना चाहिए इस एक तरीके से जो है फिडेलिटी गारंटी बॉन्ड होता है, और पॉलिसी बॉन्ड होना चाहिए instead of fidelity guarantee bond होना चाहिए। और साथ ही साथ जो है एज में जो है इन्हेंसमेंट करने की बात की गई है कि जो फिफ्टी फाइव ईयर्स है उसको सिक्सटी फाइव ईयर्स कर दिया जाए, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको ले सकें। तो दोस्तों ये था एक नया ऑर्डर, और आप देख सकते हैं उसके ऊपर जो है यूनियन ने भी रिप्लाई किया है। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.